हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बेक टो यूटूब मैं चैनल, गाइस मैं आप लोग को स्वीडे के दुरू कुछ देखाने वाला हूँ, जो कोईत का गाह होता है, जो सौधी का होता है, और जो हमारी इंडिया गाह होता है, वो कैसा होता है, चलिए मैं आपको ाड बगारा है, और सफेदा भी है, तो यहाँ पर याँ अच्छा होता है, मैं आपको बताइं नी सकता हूँ, चलिए दिखाता हूं, हैं यहां बैटने के लिए कुछ सामाने है, जो की चटाईब चबता काpciónश से वर बएक है, द iç डिखाने के और को दूर बिखाया कहुआ आप लोग को ये चीजे मिस करने को मिड़ सकती है लेकिन हमारे इंडिया में ये सब जन्नक की तरह होता है वहाँ पर भी होता है वहाँ पर भी ऐसी बगएरा होती है और बोलते हैं कि वहाँ पर अगर ऐसी नहीं रहेगे तो लोग मर जाएंगे तो यहाँ पर ऐसी नहीं चाहिए यहाँ पर हमारे इंडिया में जो कि कुछ एरिया होता है जो गाउं वगएरा के लोग रहते हैं वो लोग यहाँ पर ऐसे रहते हैं तो आप लोग वेख सकते हो यहाँ पर पूरा एकदम हर्याली है यहां पर अभी यहां पर मौसम थोड़ा च्यांज हो चुका है जो कि बारिश की वज़ा से अगर आप लोग वहां पर जाना चाहते हो तो आप लोग को वहां पर आईसा देखनों कभी नहीं मिलेगा कोई आते हैं अपने कुईट में यहां जिसी से कंट्री में तो पैसा कमाने कर I戟 का रहे हैं ना कि वहां पर उनपर हैं लेकिन जारतो लोग जाते हैं कुछ मकसद होता है तो आपको बतारां चाहता हूँ भाई यहां पर हम लोग गा often के रहते हैं दोपर में आते हैं अम्हेस सकते हो अगहां पर अच्छा बिए हुँ है और नजारा भी वह द और अखिल न पर आप लेगा देखने कभी ने मिलेगा अगर मिलेगा तो बता तेना भाई इपार इक लुछे साल रह रहा हूं तो मुझे इतना इस्पेडिन्स है और पर मैं वहां पर घूमा हूँ रह था और यहाँ पर देख सकते हो ओपय पूरा हरियाली एक दम देखने के नजारा कुछ और ही है और यहां पर जहां-खर पर बगल बगल में ढका पेड़ होता है लेकिने यहां पर आम का पिव्ड हो चुका है जय ओँ हुद चुका है तो बस मैं आपको देखाना चाहता हूं इस वीडियो के तरू अगर आप लोगो किसी भी कंटे जाते हो अपना देश छोड़ कर तो आपको वहां पर ऐसा नहीं देखने का मिलेगा कभी भी देखने नहीं मिलेगा